हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो Priyanka's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ kathal ki sabji, यानी कि जैक फ्रूट सब्जी। तो चलिए बनाते हैं, मैं आपको बताती हूँ अपने तरीके से सब्जी कैसे बनाती हूँ मैं। तो ये मैंने 500 ग्राम kathal ले लिया है और देखिए तो गाइस मैं इसका छिलका उतारूंगी। आप जहाँ से इस kathal को लें दुकान से, तो आप उससे दुकान वाले से छिलका उतरवा सकते हैं। तो देखिए मैं ये घर पे उतार लूँगी इसका छिलका। तो फ्रेंड ये मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है, जिससे kathal में जो लेस निकलती है उससे ये हाथ चिपकेंगे नहीं। तो मैंने थोड़ा सा ऑयल चाकू पे लगाया है, थोड़ा सा हाथों पे लगाया है। अब इस तरीके से मैं इसे काट लूँगी बीच में से। और फिर देखिए थोड़ा सा ऑयल और लगा लूँगी मैं हाथों पे। तो देखिए अब ये एक्स्ट्रा पार्ट जो है इसका, इसे मैं निकाल दूँगी। और अब इसका मैं छिलका निकाल लूँगी। तो देखिए इस तरीके से इसका छिलका निकाल लूँगी और थोड़ा सा ये ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा है, इसे भी मैं निकाल दूँगी। तो देखिए अब मैं इसे काट लूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैं इसके छोटे छोटे पीस करूँगी और इसे आज मैं बॉईल करके नहीं बनाऊँगी, आज मैं kathal ki sabji फ्राई करके बनाऊँगी। तो देखिए हमने सारा kathal काट के रख लिया है। तो देखिए फ्रेंड इसमें जो बीज होता है उसमें छिलका होता है, वो बहुत थोड़ा टाइट होता है पका हुआ kathal का, तो वो गले में चिपकता है। तो इसे हम निकाल देंगे और जैसे हमें लग रहा है ये कच्चा है तो कोई बात नहीं, तो उसे हम बना लेंगे। ये पका हुआ हमारे गले में चिपकता है, इसलिए उसे अलग निकाल के रख देंगे। तो चलिए हमने कढ़ाई रख दी है, इसमें हम डाल देंगे ऑयल kathal को फ्राई करने के लिए। और देखिए हमने प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और दो टमाटर ले लिए हैं। और ये हमने kathal धो के साफ़ कर लिया है और ये टमाटर की प्यूरी बनाई है। ये हमने गरम मसाले ले लिए हैं, ये कड़ी पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दो तीन काली मिर्च और दो तीन लौंग, और एक लिया है हमने दालचीनी का टुकड़ा। तो हमने प्याज और लहसुन का ये पेस्ट बना लिया है, टमाटर की प्यूरी बना ली है। तो देखिए ऑयल गर्म हो गया है हमारा। अब इसमें kathal डाल के हम फ्राई कर लेंगे। गाइस इस तरीके से kathal आप बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है और जल्दी बन के तैयार हो जाता है।
kathal ki sabji पूड़ी के साथ, परांठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड। तो जो भी मेरे साथ नए जुड़े हों वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप देख सकते हैं कटहल हमारा फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे और दूसरी शिफ्ट का कटहल को इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कटहल का कलर कितना अच्छा आया है और अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है, ये सॉफ्ट हो गया है कटहल। अब हमने दूसरी शिफ्ट का कटहल डाल दिया है, इसे भी इसी तरीके से फ्राई करेंगे। और ये भी हमारा फ्राई हो गया, हमने निकाल लिया कटहल। तो हमने उसी कढ़ाई में से ऑयल कम कर दिया है। तो देखिए अब इसमें हम डाल देंगे एक आधा चम्मच जीरा और इसमें डाल देंगे हम ये खड़े मसाले। तो हमने इलायची का मुंह थोड़ा सा खोल दिया था, इसे थोड़ी अच्छी खुशबू आ जाएगी इसमें। तो देखिए अब इसमें हम डाल देंगे प्याज और लहसुन का पेस्ट, इसको भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज भुन गई है हमारी और इसने ऑयल को छोड़ दिया है। तो देखिए अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर, जो हमने टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो इसमें हम डाल देंगे और इसे भी हम दो तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो देखिए टमाटर भी अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। तो हमने ले ली है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच डाला है हमने धनिया पाउडर। अब इसको मिक्स कर देंगे। ये हमने डाल दिया है एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच डाल दिया है हमने कश्मीरी लाल मिर्च। इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। अब इस पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। आप ग्रेवी अपने अकॉर्डिंग बना लीजिए, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा कम ग्रेवी सूखी वाली सब्ज़ी पसंद है तो मैं सूखी बनाऊंगी। अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी और डाल दीजिए इसमें। तो अब ये मैंने नमक डाल दिया है इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो देखिए हमारी ग्रेवी बन गई है। इसे हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे।
इस पर मैंने आधा गिलास पानी और डाल दिया था। तो देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कटहल। और इसको मिक्स कर देंगे। तो kathal हमारा फ्राई है तो उसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल गला हुआ kathal है। अब इसे हम फाइव मिनट के लिए प्लेट से ढककर रखेंगे। तो आप देख सकते हैं फाइव मिनट हो गई है, हमारा kathal कितना अच्छा खिला खिला बना है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस पर। तो फ्रेंड हमारा kathal बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो इसमें हमने डाल दिया हरा धनिया और इसे मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड आप बताइए आपको kathal ki sabji कैसी लगी। अगर आपको kathal ki sabji पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को दबाते से नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो गाइस इस तरीके से आप kathal ki sabji बनाएंगे तो आपके बच्चे मांग मांग कर खाएंगे। तो प्लीज़ इस तरीके की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। तो मिलते हैं आपको अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।